हालांकि उस समय मैं जानती नहीं थी कि क्या कुछ किया जाता है बप्पा को घर लाने के बाद। और बप्पा ने ऐसा किया मेरे साथ, यानी तीन महीनों में किडनी फेलियर मेरा रिवर्स हो गया था। हर साल चाहे कुछ भी हो जाए, मैं बप्पा को लेकर आऊँगी, घर पर बिठाऊंगी।
सो, जैसे कि आप देख सकते हैं शर्लिन की गाड़ी में ऑलरेडी हम लोग बैठ चुके हैं, बप्पा को लाने जा रहे हैं। तो इस बीच हम थोड़ा सा गपशप कर लेते हैं शर्लिन के साथ। सो, शर्लिन, सबसे पहले तो ये जानना चाहते हैं हम, आ, आप कब से बप्पा को अपने घर बैठा रहे हो और किस तरह से आप पूजा करते हो?
2021 से मैंने बप्पा को घर पर बिठाना शुरू किया और ये वो साल था जब मुझको किडनी फेलियर हुआ था। और आप सोच सकते हैं कि कितना मुश्किल रहा होगा मेरे लिए उस साल के दिन, उस साल में बप्पा को घर पर लाना और उन, उनकी सेवा करना। हालांकि उस समय मैं जानती नहीं थी कि क्या कुछ किया जाता है बप्पा को घर लाने के बाद उनकी सेवा कैसे करी जाती है, पूजा कैसे की जाती है, अर्चना कैसे करी जाती है, ये सब नहीं मालूम था मुझे। तो उस समय मैंने अपने दोस्तों को कॉल किया, उनसे कहा प्लीज़ आइए मेरे घर पर, मुझे बताइए क्या करना है, कैसे करना है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन दोस्तों का जो उस समय आए थे मेरे मेरे घर पर और उन्होंने देखा कि मैं किस हालत में थी। मैं हैवी स्टेरॉइड्स ले रही थी उस समय, क्योंकि steroids are basically life savers. तो मेरे डॉक्टर ने मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेडिकेशन दी थी किडनी फेलियर को रिवर्स करने के लिए। और मैं ठीक तरह से सो नहीं पाती थी, हमेशा हैंगओवर हुआ करता था, स्लीप हैंगओवर जिसे कहते हैं। तो उस हालत में सवेरे जल्दी उठना, स्नान करना, पूजा करना, बप्पा के लिए स्वादिष्ट आहार बनाना और फिर उनको भोग चढ़ाना, ये सब करके मेरे ख़्याल से मुझे एक बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा मिलती थी। और ये लगता था कि हाँ, सब ठीक हो जाएगा, जो कुछ भी सही नहीं जा रहा है वो सब ठीक हो जाएगा। और बप्पा ने ऐसा किया मेरे साथ, यानी तीन महीनों में किडनी फेलियर मेरा रिवर्स हो गया था। तो मेरे ख्याल से ये किसी चमत्कार से कम नहीं है, क्योंकि आम तौर पर लोग जब सुनते हैं कि मैंने किडनी फेलियर को रिवर्स किया तो वो बोलते हैं कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है। किडनी जब फेल हो जाती है तो उसके बाद इंसान के पास दो ही उपाय होते हैं, या तो डायलिसिस पर जाना या नहीं तो किडनी ट्रांसप्लांट कराना। बट मैंने वो दो ऑप्शंस एक्सप्लोर नहीं किए क्यों क्योंकि मुझे नहीं करना था। मैं चाह रही थी कि चमत्कार हो और बप्पा ने वो चमत्कार किया। तो तब से मैंने ये ठान लिया कि हर साल चाहे कुछ भी हो जाए, मैं बप्पा को लेकर आऊँगी घर पर, बिठाऊँगी, उनकी सेवा करूँगी। शुरुआत में मैंने डेढ़ दिन के लिए रखा और पिछले साल तीन दिन के लिए और इस इस साल भी तीन दिन के लिए। हो सकता है आगे चलकर मैं पाँच साल, पाँच दिन या पाँच, सात दिन के लिए रखूँ। और मैं बस चाहती हूँ कि घर पर एक बहुत ही ज़बरदस्त माहौल बना रहे, सकारात्मक ऊर्जा मुझे मिले और मैं दूसरों को दूँ और लोग आएँ घर पर, दर्शन करें, हम पूजा पाठ करें और सात्विक आहार खाएं, उसका आनंद लें, बस। <laughs>
डेकोरेशन काफ़ी अच्छा किया है शर्लिन आपने घर पे, जैसे कि हमने देखा बप्पा के लिए आपने काफ़ी भव्य तरीके से आपने जो डेकोरेशन किया है। सो कितनी मेहनत लगी आपको वो डेकोरेशन करने में और किसने हेल्प किया आपको?
अभी तो कुछ नहीं किया, वो तो बस यूं ही you know ऐसे जो पूजा के लिए जो सामान इस्तेमाल होता है वो सब ऐसे ही रखा मैंने, अब उसको सजाना बाकी है। तो सबसे पहले बप्पा को मैं लेकर आऊँगी, उन्हें वहाँ पर बिठाऊँगी पाटला पर, उसके बाद उनके आने के बाद मैं शुरू करूँगी प्रॉपर डेकोरेशन, मतलब फूल, फल, दिया, अगरबत्ती, सब सब ए टू जेड ये सब वहाँ पर रख कर सजाना है। और कल सवेरे अच्छे से स्नान करके पूजा करके बप्पा में प्राण प्राण प्रतिष्ठा की पूजा करनी है। और उसके बाद सबसे पहले तो उनको भोग लगाऊंगी मैं, मोदक और जो कुछ वेजिटेरियन खाना बनेगा घर पर, और उसके बाद अटैक करूंगी मोदक पर। <laughs>
Okay thank you so much. चलिए शर्लिन, अब देखते हैं बप्पा आपने बप्पा का ऑलरेडी आपने बुकिंग तो कर दी होंगी। चलिए देखते हैं आप कैसे बप्पा कितने सुंदर लग रहे हैं आपके। तो चलिए गाइस, आप भी स्टे ट्यून, हाँ, जब तक हम लोग वहाँ पहुँचते नहीं हैं।